हम इस वीडियो में exercise 7.2 से question number 3 को answer करने वाले है तो यह देखिए यह है एक rectangular shaped ground जहाँ पर sports activity होने वाली है और यह जो lining का distance यह lining जो prepare की गई है उसके बीच का distance जो है वो 1 meter है यहाँ पर जिसा आप देख पा रहे है 10 lines को draw किया गया है उसके आगे question को read करते हैं 100 flower pots have been placed at a distance of 1 meter from each other along AD अब यह जो AD line है यहाँ पर हर 1 meter के distance पर एक flower pot को रखा है इस वार अगेन एक और flower pot अगेन एक और flower pot इस तरीके से flower pots को रखा गया है और हर एक line पर कितना distance है 1 meter का मतलब हर एक 1 meter पर एक flower pot को रखा गया है तो वैसे 100 flower pots को रखा गया है तो यह जो पूरा total AD length होगी वो कितनी होगी 100 meter बहुत ही आसान आस सोन इन फिगर 7.12 यह जो फिगर है यह फिगर 7.12 ही है निहारिका रण्स वन पूर्थ दिस्टन्स AD अन दे सेकंड लाइन अब देखे सेकंड लाइन पर यह जो गर्ल दॉट रही है इसने कितना distance कवर किया है वन पूर्थ वन पूर्थ अफ दिस्टन्स AD तो निहारिका यह पॉइंट को मैं नेमिंग कर देता हूँ और निहारिका ने जो distance कवर किया है वो कितना है वन पूर्थ अफ वन पूर्थ अफ दिस्टन्स AD अब यह distance AD जो है यह कितना है 100 मीटर है अब देखे 100 मीटर डारेक्ली कोशन में गिवन नहीं है यहाँ पर इस तरीक से बताया गया है कि हर एक मीटर की distance पर एक फ्लावर पॉट को रखा जया है वैसे कितने फ्लावर पॉट्स रखे गये हैं 100 तो कितना distance होगा 100 मीटर और निहारिका ने जो second line से दौड़ना start किया है उसने कहां पर आकर रुकी है या कहां तक उसने distance कवर किया है तो वो है one fourth of distance 80 तो यहाँ पर जो है मैं लिखता हूँ one fourth of distance 80 जो निहारिका ने distance कवर किया है ठीक है तो one fourth और distance 80 जो है 100 मीटर अब देखिए क्या हो जाएगा यह four one's a four, four two's a eight, two बचा यहाँ पर four five's a twenty यह होगा आपका twenty five, twenty five मीटर ठीक है तो निहारिका ने जो distance कवर किया है 80 line पर वो कितना है 25 मीटर और निहारिका जो है वो second line पर दौड रही है तो अगर आप अच्छे से graph को remind करें याद करें तो यह जो होती है यह हमारी x-axis होती है और यह जो होती है यह हमारी y-axis होती है तो देखिए यहाँ पर जो है coordinates किस तरीके से बनेंगे तो x-axis पर जो है second line है तो यहाँ पर आ जाएगा two उसके बाद ad के लिए जो है ad के लिए distance लेगे कितना cover हुआ है 25 तो यहाँ पर हम लिख देंगे 25 को ठीक है तो निहारी का जो point पर है उसके coordinates क्या है two comma sorry it is 25 यह कितना होगा 25 तो निहारी का जो point पर है उसके coordinates क्या है two comma 25 आगे question को read out करते हैं प्रीट runs one-fifth the distance ad on the eight line and post a red flag जैसे निहारी का ने जो है green flag रखा हुआ है one-fourth distance cover करने के बाद वैसे ही प्रीट ने जो है जो eight line पर दौट रही है उसमें one-fifth distance cover करते हुए red flag को post किया है तो यहाँ पर जो है वो है प्रीट तो मैं यहाँ पर point p कर देता हूँ और इसका coordinate देखे क्या होगा एक तो वो eight line पर है इसलिए eight अब जो है ad पर ad पर जो है वो कौन से point पर होगी इसे हमें determine करना होगा क्योंकि यहाँ पर जो है one-fifth दिया गया है पर muddy एड तो यहाँ पर जो point बन जाएगा देखे वो point क्या होगा 20 अब देखे हमारे पास दो points आ चुकRE है end point जिसके coordinates अवेलेबल है p point जिसके भी coordinates अवेलेबल है what is the distance between both the flags यहाँ पर जो है green flag है यहाँ पर जो है red flag है इन डोनों के बीच का जो distance है उसको हमें determine करना है तो देखे distance को जो है determine अगर हमें करना हो तो बहुत ही आसान सा formula है और उस आसान से formula को हमें लिखना है और आसान सा formula मेरी उमीद है आप लोग को ज़रूर से याद होगा तो लेकिए distance formula क्या है distance formula होता है आपका square root of x2 minus x1 the whole square plus y2 minus y1 the whole square देखिए यह हो जाएगा आपका x1 y1 यह होगा आपका x2 और y2 चलिए values को input कर देते हैं अब हम x2 की जगा पर देखिए कितनी value आएगी x2 की जगा पर है a x1 की जगा पर आजाएगा 2 the whole square plus y2 की जगा पर आजाएगा 25 और y1 की जगा पर आजाएगा 20 the whole square अब इसको simplify करते हुए हमें जो value मिलती है 8 minus 2 is 6 square 25 minus 20 is 5 square तो देखिए square root हमें कितना मिलेगा 6 का जो square है वो है 36 5 का square है 25 36 plus 25 देखिए कितना हो जाएगा square root of 61 तो यहाँ पर जो distance हमें मिल रहा है वो distance कितना है distance is square root of 61 meter ठीक है अब आगे question को read out करते हैं हमने distance को determine कर लिया है अब रस्मी नाम की एक लड़की है जिसको क्या करना है यह जो line segment है इसके बिल्कुल center पर blue flag को post करना है बिल्कुल center पर और उस center जो point होगा उसके coordinates को हमें determine करना है इसके जो coordinates होंगे उसको जो है हमें determine करना है तो देखिए आ जाते हैं हम यहाँ पर new page पर तो new page पर हम आ चुके हैं देखिए यह जो question है इसको मैं यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ अब जो है center पर जो point तो मैं यहाँ पर center पर एक point को mark कर देता हूँ let's suppose कि वो center पर point है वो यह है और यही पर blue flag को रखना है ठीक है अब यह point को हम नाम दे रहते हैं R क्योंकि रस्मी है ठीक है अब इसके जो coordinates है उसको हमें determine करना है इसके जो coordinates है उसको हमें determine करना है और रस्मी ने जो है blue flag को post किया है बिल्कुल center पर बिल्कुल जब center पर post किया होगा तो यह जो line segment जो है वो exactly दो हाफ में divide हो चुकी होगी तो इसका जो ratio बना होगा वो कितना होगा m1 और m2 क्या होगा exactly 1 is to 1 और अब जो है यहाँ पर हम section formula का use करते हुए यह जो r point के coordinates से उसको हम determine करेंगे तो चलिए section formula को जो है apply करते हैं section formula ठीक है section formula क्या होता है आपका m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2 और यहाँ पर होगा m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2 ठीक है उसके बाद जो है देखे सारी values हमारे पास available है m1 भी है x2 भी है x1 भी है y2 y1 दोनो values available है अब हम simply values को input करते चले जाएंगे m1 की जगा पर देखे हम रख देंगे 1 को x2 जो है वो है हमारा 8 plus m2 की जगा पर देखे हम अगें रख देंगे 1 x1 जो है वो है हमारा 2 और यह हो जाएगा m1 plus m2 that is 1 plus 1 और अगें m1 की जगा पर हम रख देंगे 1 y2 है 20 plus m2 की जगा पर हम रखेंगे 1 और y1 है हमारा 25 उसके बाद अगें m1 plus m2 that is 1 plus 1 ठीक है उसके बाद जो है 8 बन जा 8 हो जाएगा 12 is 2 1 plus 1 is 2 21 is 20 25 is 25 upon 2 8 plus 2 is 10 upon 2 20 plus 25 is 45 upon 2 और इसको अगर और जादा simplify किया जाए तो value यहाँ पर मिलेगी 25 is 10 और यह कुछ हो जाएगा आपका 22.5 तो जहाँ पर रस्मी जो है blue flag को post करेगी वो point कौन सा होगा x-axis पर होगी 5th line और y-axis पर होगा 22.5 meter मतलब ed जो line है वहाँ पर 22.5 meter होगा और जो आपकी कौन सी line है ए बी जो line है वहाँ पर रस्मी जो है वो कौन सी line पर होगी 5th line पर तो देखिए इस तरीके से हमने step by step पूरे कोशन को step by step पढ़ते हुए बड़ी ही आसानी से answer कर दिया है I hope and I know आपको जरूर से ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा है तो जरूर से चैनल को subscribe, like और share कीजिए notification के लिए bell icon को press कीजिए Thank you for watching